नमस्कार। प्रस्तुत है 2024 में आयोजित क्लास एट के एस ए वन परीक्षा के साइंस के प्रश्न पत्र का पार्ट टू वीडियो। यह परीक्षा आ, सिर्फ एस ओ ई एवं प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों की ही छात्र छात्राओं के लिए ही आयोजित की गई थी। इसके पार्ट वन वीडियो में हमने एक से लेके बीस तक के प्रश्नों का उत्तर दिया था। अब प्रस्तुत है पार्ट टू वीडियो में प्रश्न संख्या 21 से लेकर प्रश्न संख्या 40 तक के प्रश्न के उत्तर। प्रश्न संख्या 21 है, कोशिका की खोज की थी, किसने की थी? तो ये आप सभी जानते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है, रॉबर्ट हुक। सबसे लंबी कोशिका है तो ये है तंत्रिका कोशिका। प्रोटीन का संश्लेषण होता है, ये होता है आ, राइबोसोम में। स्टोमेटा पाया जाता है पत्ती की। स्टोमेटा जो होता है आप जानते हैं कि पत्ती आ, में होता है। ये बहुत ही सूक्ष्म छिद्र होते हैं जिसके द्वारा वाष्पोत्सर्जन होता है और गैसों का वातावरण से आदान प्रदान होता है। तो ये अधिकांश पाया जाता है निचली परत पर। आ, सजीव में आनुवंशिक गुणों का वाहक है। आनुवंशिक गुण ये होते हैं जो माता पिता से उनके संतान को मिलता है। तो ये है जीन। इस जीन के द्वारा ही माता पिता के गुण बच्चों में ट्रांसफर होते हैं। प्रश्न संख्या <coughs> 26 है, ईस्ट का उपयोग खालिस्तान के उत्पादन में किया जाता है। तो ईस्ट का उपयोग अल्कोहल के उत्पादन में किया जाता है। अब एक ये क्वेश्चन है सत्ताईसवां, चीनी को अल्कोहल में बदलने की प्रक्रिया कहलाती है, ये कहलाती है किण्वन।
इसके बाद है डेंगू परजीवी का वाह, वाहक है, यानी आ, आ, डेंगू जो फैलती है जिसके द्वारा उसका आ, जो वाहक है, जो उस, उस परजीवी को ढोता है, एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है, वो है मादा एडीज मच्छर। पेनिसिलिन यहाँ पर थोड़ा गलत छप गया है, ये ला नहीं होगा। पेनिसिलिन प्रतिजैविक की खोज की किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। जीवाणु जनित रोग है, जीवाणुओं से जो फैलते हैं रोग, उस, उसमें से जो उदाहरण है ये है क्षय रोग। इकतीस है सूक्ष्म जीवों को देखा जा सकता है। सूक्ष्म जीवों को हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, ये सूक्ष्मदर्शी से देखा जाता है। आंतरिक निषेचन होता है, ये मादा के शरीर में होता है। अंडप्रजक जंतु है। आ, सभी जंतुओं को हम आ, दो भागों में बांट सकते हैं, अंडप्रजक और जरायुज। अंडप्रजक उसे कहते हैं जो सीधे आ, अपने संतान को जन्म नहीं देते हैं बल्कि अंडा देते हैं, और जरायुज उसे कहते हैं जो सीधे अपनी संतान को जन्म देते हैं। तो हम जानते हैं कि मेढक, छिपकली और मुर्गी ये सभी अंडे देते हैं, तो ये क्या हो गया, इनमें से सभी। यौवनारंभ की उम्र है, यानी किशोरावस्था की उम्र है, तो ये हो जाती है 10 से 12 वर्ष। खाली स्थान है, गुणसूत्र नर शिशु का लिंग निर्धारण करता है, कौन सा गुणसूत्र? ये है एक्स वाई। इसके बाद है इंसुलिन की कमी के कारण होती है, बड़ा आसान क्वेश्चन है क्योंकि ये बीमारी अभी बहुत ज्यादा हो रहा है लोगों को। ये है मधुमेह, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं डायबिटीज। नर हार्मोन कहलाता है, आ, ये है टेस्टोस्टेरोन। मादा गुणसूत्र है, ये है एक्स एक्स।
एक टैडपोल जिस प्रक्रम द्वारा वयस्क होता है वह है कायांतरण। नर और मादा युग्मक मिलकर बनाते हैं। ये क्या बनाते हैं? युग्मनज। तो ये थे बीस प्रश्न पार्ट टू वीडियो में। पार्ट वन में हमने एक से बीस तक का आ, उत्तर दिया था और ये पार्ट टू में हमने इक्कीस से चालीस तक किया था। तो एस वन की परीक्षा में साइंस से कुल चालीस प्रश्न आए थे। और आप देखें कि ये जो सारे प्रश्न थे ये आने वाली सभी जो छात्रवृत्ति परीक्षाएँ हैं उनके लिए और साथ ही उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी उपयोगी है जिसमें कि जीके के, के अंतर्गत विज्ञान से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। धन्यवाद।